सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? अच्छे ही हैं, मस्त और स्वस्थ हैं, अपनी पढ़ाई को निरंतर जारी रख रहे हैं, क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। भाई साहब ये बात याद रखनी है आपको, क्या याद रखना है कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। इस रीट के गुरूर को तोड़ के रख देना है। क्या करके रख देना है? तोड़ के रख देना है। और जिनको वर्ल्ड GROPHY, जिनको विश्व का भूगोल समस्या लगता है, आज उनकी समस्याओं का समाधान लेके आया हूं आपके लिए। और सबसे शानदार जानदार सा अच्छा सा टॉपिक है, थोड़ा सा लंबा चलेगा, इसकी दो तीन क्लासें बनेंगी। और आज पहली क्लास में अपन लोग लेके आए हैं कि वायुदाब क्या है, वायुदाब अपने आप के अंदर है क्या, किसे कहते हैं वायुदाब, कैसे बनता है वायुदाब, कैसे बनती हैं वायुदाब की पेटियां और किस प्रकार से इसके बनते हैं, और ढेरों सारे प्रश्न। साथियों प्रश्न आगे बनाए इससे पहले आप एक शब्द देख रहे हैं वायुदाब, और ये देखने से ही एक बात आपको लग रही होगी, भाई वायुदाब शब्द को ही देख लो, वायु के द्वारा पड़ने वाला दाब क्या कहलाता है? वायुदाब कहलाता है। शेयर कर दीजिए फटाफट से, शेयर करने में कंजूसी नहीं होनी चाहिए, शेयर करने में क्या नहीं होनी चाहिए? कंजूसी नहीं होनी चाहिए। वायुदाब किसे कहते हैं जरा गौर करेंगे। वायु भी क्या एक भौतिक वस्तु है जो विभिन्न गैसों का यांत्रिक मिश्रण है और उसका अपना स्वयं का भार होता है। क्या गुरुजी वायु में भी भार होता है? क्या बिल्कुल होता है। आप लोग जब कभी भी, अ, हवा डलवाते हैं अपने बाइक, बाइक में, अपनी गाड़ी में, तब वो गाड़ी वाला एक मशीन रखता है और उससे माप के देखता है कितनी हवा है। देखता है कि नहीं देखता है? अरे भाई साहब जब इसमें कुछ लेना देना ही नहीं है, क्या माप के देख रहा हो? मतलब हवा में भार होता है। एक बात तो स्पष्ट हो गई। और भार होने के कारण, किसके होने के कारण? भार होने के कारण वायु द्वारा धरातल पर दबाव डाला जाता है। क्या डाला जाता है? दबाव। और इसी दबाव को क्या कहते हैं? वायुदाब। पहली चीज स्पष्ट करना है, अपने माइंड को यहां लेके आइएगा क्लास में, यानी फिजिकल यहां बैठने से काम नहीं चलेगा, मेंटल भी यहां रहो। ऐसा नहीं कि फोन लेके बैठे हैं और दिमाग कहीं और जा रहा है, गोलगप्पे खाने हैं, कल छब्बीस जनवरी पताशा खाना है, लाडू खाना है, ना मोटे यार, ना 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 ना। याद रखें वायुदाब का मतलब क्या है कि वायु एक भौतिक वस्तु जो विभिन्न गैसों का यांत्रिक मिश्रण है, इसका अपना स्वयं का भार है, और जब ये भार, जब ये भार धरातल पे दबाव डालता है तो ये इसे ही क्या कहते हैं? वायुदाब कहते हैं। देखिएगा दूसरे शब्दों में समझ सकते हैं कि पृथ्वी के धरातलीय सतह या सागर तल में प्रति इकाई क्षेत्र, जो मर्जी ले लें एक इकाई के रूप में, उसके ऊपर वायुमंडलीय भार के पड़ने वाले भाग को वायुदाब कहते हैं।
और वायु दाब की खोज, फिर समझना वायु दाब क्या है पहले, यानी अपन कह सकते हैं कि पृथ्वी के धरातलीय सतह पर सागर तल के ऊपर प्रति इकाई क्षेत्रफल पे जो वायुमंडलीय भार पड़ता है, उस वायुमंडलीय जो भार पड़ता है उस भार को ही क्या कहते हैं मित्रों, वायुदाब कहते हैं। और सबसे पहले इसका पता किसने लगाया? ग्यूरिक महोदय ने लगाया। कब लगाया? सोलह सौ इक्यावन में। यानी वायुदाब के बारे में सबसे पहला पता किसने लगाया? तो याद रखिएगा ग्यूरिक महोदय ने। कब लगाया? सोलह सौ इक्यावन में। कब लगाया? सोलह सौ इक्यावन। बोलिएगा कब लगाया? सोलह सौ इक्यावन। आगे बात समझ में अगर आ रही है तो शेयर कर दो एक बार। आप देखिएगा वायु दाब किसे कहते हैं, ये आपने देखा कि वायु के द्वारा पड़ने वाला भार क्या है, वायु दाब है। अब वायु दाब का मापन किसमें किया जाता है ना भाई, अपन देखते हैं कि एक हजार तेरह मिली बार की रेखा, ये मिली बार लोचा क्या है गुरुजी, सुन लो। वायु दाब को सेंटीमीटर में भी माप सकते हैं, वायु दाब को मिली बार में भी माप सकते हैं, वायु दाब का मापन इंच में भी किया जाता है और वायु दाब का मापन पास्कल में भी किया जाता है। हैं, बिल्कुल किया जाता है। यानी सेंटीमीटर भी, मिली बार भी, इंच भी, पास्कल भी। तो गुरुजी इनमें से एक पूछ लिया जाए तो क्या कहेंगे? अगली लाइन में इसका समाधान किया गया कि वायु दाब मापने की सामान्य इकाई मिलीबार है तथा इसकी अंतरराष्ट्रीय मानक इकाई क्या है? पास्कल है। है ना अच्छा प्रश्न कि वायु दाब मापने की सामान्य इकाई मिलीबार है और इसकी अंतरराष्ट्रीय जो मानक इकाई है वो क्या है? पास्कल है। गौर करना, सामान्य रूप से क्या है वायुदाब को मापने की इकाई मिलीबार, लेकिन अंतरराष्ट्रीय स्तर पर देखा जाए तो वायुदाब किसमें मापा जाता है? पास्कल में। अपने इंडिया की बात करें अपन तो इंडिया में अपन लोग वायु दाब के लिए जो काम में लेते हैं वो लेते हैं एमबी। एमबी का मतलब ये आप वाली बाइट नहीं है, एमबी के भी ये नहीं है, ये एमबी है मिली बार। क्या है? मिली बार। तो वायु दाब को किसमें मापा जाएगा? मिली बार में मापा जाएगा। चलो ठीक है, अगली बात कह रहा है कि सबसे ज्यादा वायु दाब, यह प्रश्न सर्वाधिक बार पूछा गया प्रश्न है, चाहे अपन मित्रों आरपीएससी की बात कर लें, और आपका जो पेपर लेगा, आपका जो पेपर लेगा ये कौन लेगा? आरबीएसई लेगा। कौन लेगा? माध्यमिक शिक्षा बोर्ड लेगा राजस्थान वाला। और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जब लेगा तो ये प्रश्न पूछ सकता है, क्योंकि ग्यारहवीं की जो किताब है ना उसके अंदर सीधी सी ये बात लिखी हुई लेसन के स्टार्ट में, और ये मैंने पहले बताया था क्या कि मैटर छह से आठ का है, लेकिन इनका कठिनाई स्तर कौन सा है? ग्यारह से बारह तक का है। गौर कर लेना। तो सबसे ज्यादा वायुदाब कहां होता है? सागर तल पे होता है। गुरुजी मान गए कि सागर तल पे होता है। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? ये जो सागर तल है, ये जो समुद्र तल है, इस पे क्यों? वजह तो है ना कुछ, क्यों होता है ऐसा?
ऐसा इसलिए होता है मित्रों, जैसे जैसे अपन ऊपर जाते हैं वैसे वैसे वायु क्या होती चली जाती है? विरल। और धरातल के पास, सागर तल के पास वायु क्या होती है? सघन। गुरुजी सघन क्यों होती है? क्योंकि सागर तल के पास, सतह के पास गुरुत्वीय बल ज्यादा रहता है, इसलिए वायु सघन होती है, ऊपर जाने पर विरल होती है। और वैसे भी वायु में, वैसे भी वायु में संपीड़न का गुण होता है, और जब वायु में संपीड़न का गुण होता है तो ऊपर से, ऊपर से दाब पड़ेगा, नीचे वाली वायु क्या हो जाएगी? सघन, जबकि ऊपर वाली वायु क्या रहेगी? विरल। It means याद रखें कि सागर तल पे क्या होता है? वायुदाब सर्वाधिक होता है। सागर तल पर होता कितना है? उनतीस पॉइंट में बानवे इंच होता है। यानी प्रश्न आ जाए सागर तल पे कितना, तो याद रखेंगे उनतीस पॉइंट में बानवे इंच। अगली बात, अगर पारे सेंटीमीटर में पूछा जाए तो कितना? छिहत्तर सेंटीमीटर। मिलीबार में सागर तल पे पूछ लिया जाए, ये अच्छा प्रश्न है, ये अच्छा प्रश्न है, मैं कह रहा हूं ये अच्छा प्रश्न है, ये आपके पेपर में आएगा भाई साहब। ये मान लो छप गया, सीधा आएगा 25 फरवरी को ठीक ग्यारह बजकर अट्ठाईस मिनट पे आपके पेपर में ये प्रश्न मिल सकता है। कितनी फरवरी को? सॉरी फरवरी नहीं, अप्रैल, 25 अप्रैल को ये प्रश्न आपके पेपर में मिलेगा। मैं कह रहा हूं जहां तक मुझे लग रहा है ये पेपर आपके पर, आपके प्रश्न पेपर में छपेगा, निश्चित रूप से छपेगा कि वायु दाब है ये समुद्र तल पे कितना पाया जाता है। तो आप कहेंगे एक हजार तेरह पॉइंट में छब्बीस, एक हजार तेरह पॉइंट में छब्बीस, गौर कर लेना एक हजार तेरह पॉइंट में छब्बीस, जबकि पौंड में चौदह पॉइंट सात, ग्राम कितना एक हजार चौंतीस ग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर। ये पॉइंट भी आएगा एक हजार तेरह, एक हजार तेरह पॉइंट पच्चीस छब्बीस तो एक ही बात है, एक हजार तेरह पॉइंट में चौंतीस, एक हजार तेरह पॉइंट में बारह, तो गौर कर लेना, गौर कर लेना, एक हजार तेरह पॉइंट में छब्बीस है, पच्चीस आ जाए तो भी मान लेना है ना, दोनों एक साथ नहीं आए। सर्वाधिक वायुदाब कहां? समुद्र तल पे, कितना? एक हजार तेरह पॉइंट में छब्बीस। अब सुनिएगा, वायु दाब देख लिया किसे कहते हैं, वायु दाब का मापन देख लिया क्या होता है, कैसे होता है। अब वायु दाब के मापन का यंत्र क्या है वो देख लो। यानी, यानी मैं क्या कह रहा हूं कि वायु दाब मापी जो यंत्र है वो कौन सा है। डायग्राम दिख रहा है आपको, ऐसा होता है। वायु दाब को साधारण रूप से वायु दाब मापी कहते हैं, बेरोमीटर कहते हैं, मरकरी बेरोमीटर जिसको 14 बेरोमीटर कहते हैं, निर्द्रव्य वायुदाब मापी बेरोग्राफ है, माइक्रोवेरोग्राफ है, ये सारे वायुदाब को मापने के यंत्र हैं। लेकिन सामान्यतः जो वायुदाब को मापने का यंत्र है मित्रों, उसे कहा जाता है बेरोमीटर। क्या? बेरोमीटर। बेरोमीटर विकल्प आ सकता है, फेदोमीटर क्या है? फेदोमीटर समुद्र की गहराई मापने में काम में आएगा, इकाई है ये बेरोमीटर है, याद रख लेना। तभी तो कहते हैं कि अपनी गहराई बनानी है तो समुद्र के जैसे बनाइएगा, लोगों के मापने में पसीने छूट जाए, पता नहीं कितना गहरा है, पता नहीं कितना गहरा है, लोगों के मापने में पसीने छूट जाए, पता नहीं कितना गहरा है। वायुदाब मापी यंत्र कौन सा? बेरोमीटर, याद रखेंगे। कौन सा प्रश्न आ सकता है? बेरोमीटर। और ये बेरोमीटर आप देख के माइंड में क्लिक कर लीजिएगा, जब आपसे प्रश्न आए फोल्डर खोलिए और निकालिए कि वायुदाब मापी यंत्र कौन सा है, बेरोमीटर। अगली बात, ये बेरोमीटर ऐसा भी हो सकता है। अगली क्या बात है देखिएगा, मौसम के सभी तत्व, चाहे वो बादल बनना है, चाहे वो वर्षा का आना है, आंधी का आना, तूफान का आना, पवन का चलना, ये सारे वायुदाब से ही नियंत्रित होते हैं। गुरुजी ये तो वायुदाब से नियंत्रित होते हैं, लेकिन वायुदाब किससे नियंत्रित होता है? मजे की बात है ना, <laughs> है ना भाई, ये तो वायुदाब से नियंत्रित होते हैं, वायुदाब को नियंत्रित कौन करता है? देखिएगा, वायुदाब को नियंत्रित करने से पहले अगर जब अपन बेरोमीटर से चीजें मापते हैं, बेरोमीटर संकेत देता है, कैसे देता है समझिएगा। वायुदाब मापी यानी बेरोमीटर का पठन, जैसे बेरोमीटर का तेजी से गिरना, यह तूफानी मौसम का संकेत है। बेरोमीटर है ये अचानक से डाउन आ जाए, अचानक से सडनली नीचे आ जाए, इसका मतलब तूफान आने वाला है, तूफान आने वाला है, याद रखेंगे। बेरोमीटर उस व्यक्ति की तरह है जो अंतर्मुखी होता है, यानी अचानक से धीर गंभीर हो जाए, मतलब समझ लो तूफान आने वाला, अब अच्छे ढंग से तूफान आएगा। बेरोमीटर का तेजी से गिरना तूफान का संकेत है। बेरोमीटर का पहले गिरना और बाद में बढ़ जाना, पहले शांत होना फिर धीरे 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 मुस्कुराना, इसका मतलब बारिश होने वाली है भाई साहब, बारिश होने वाली। पहले धीर गंभीर होके देखना, तेरी कातिल निगाहें, धीर गंभीर होके देखना, उसके बाद में, उसके बाद में धीरे धीरे से, धीरे धीरे से, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, ये नहीं कह रहा मैं, मैं कह रहा हूं धीरे धीरे से बढ़ जाता है, इसका मतलब क्या होगा? वर्षा होगी। क्या होगा? वर्षा होगी। अगली बात, बेरोमीटर का लगातार बढ़ना, इसका मतलब प्रतिचक्रवाती दशा है। <laughs> क्या है? प्रतिचक्रवाती दशा है, साफ मौसम का संकेत है। लगातार घट, लगातार नीचे आ जाए, डाउन आ जाना मतलब मौसम में तूफान आएगा। लगातार बैरोमीटर बढ़ जाए, इसका मतलब मौसम अब साफ रहेगा, मौसम अब साफ रहने वाला है। पहले गिरे फिर बढ़े, इसका मतलब बारिश होने वाली। तीनों चीज याद रखनी है। कब? जब बैरोमीटर को देखते हैं तब। ठीक है, समझ पा रहे हैं? नोट करने की कोई जरूरत नहीं है, इसकी जैसा मैं यहां बता रहा हूं ठीक उसी रूप में, ठीक उसी रूप में इसकी आपको क्या मिल जाने वाली है, इसकी आपको पीडीएफ मिल जाने वाली है। और ये जो पीडीएफ आपको मिलेगी ये कहां मिलेगी, इसके लिए टेलीग्राम आपको ज्वाइन करना पड़ेगा, जीके बाई NEWARI SIR। यानी जैसा आप यहां देख पा रहे हैं वैसी की वैसी पीडीएफ मिल जाएगी, आराम से चलते चलते पढ़ ले रे भैया कहीं भी। अगली बात देखिए, वायुदाब को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, ये बात है। अपन ने कहा कि वायुदाब है, अब कहां वायुदाब ज्यादा होगा, कहां वायुदाब कम होगा, इस बात को कौन प्रभावित करेगा? इस बात में सबसे पहली बात आती है तापमान, यानी टेम्परेचर और प्रेशर दोनों में भाई साहब उल्टा संबंध है। 36 का आंकड़ा इन दोनों में, किसका आंकड़ा है? 36 का। ऐसे एक इधर जाता है, दूसरा इधर जाता है। क्यों? वायु गर्म होने पे वायु का घनत्व कम हो जाता है और वो हल्की हो जाती है, ऊपर उठ जाती है, इसलिए वहां वायुदाब कम हो जाता है। इसीलिए तो कहते हैं थर्मामीटर ऊंचा तो बैरोमीटर नीचा, बैरोमीटर ऊंचा तो थर्मामीटर नीचा। आ जाओ मैं आपको सीधे तरीके से बता देता हूं। आपने घर पे कभी भी, आपने घर पे कभी भी कुछ गर्म किया होगा, ऐसे ऐसे। जब आप ये गर्म करते हैं किसी चूल्हे पे वगैरह वगैरह जहां भी, और इसके ऊपर आपने ढक्कन लगा दिया, समझे ना वायुदाब तापमान का कॉन्सेप्ट क्या है। आपने ढक्कन लगा दिया, आप लगातार इसके नीचे आग लगा रहे हैं, आग लगा रहे हैं, आग लगा रहे हैं, आग लगा रहे हैं। धीरे धीरे पानी गर्म होगा, दूध मान लीजिएगा, गर्म करते ही हो आप लोग, धीरे धीरे गर्म होगा। और जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं, जैसे जैसे गर्म हो रहा है, वैसे वैसे ढक्कन, ढक्कन भाई साहब करें छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, ढक्कन उछल रहा है, ये कह रहा है अलग हो जाने दो, उछल रहा है। क्यों? क्योंकि नीचे से, नीचे से वायु गर्म हो रही है और वो, वो, वो हल्की होके ऊपर उठने की कोशिश कर रही है और ढक्कन उछल उछल के जा रहा है, उछल उछल के जा रहा है।
क्यों भाई? क्योंकि तापमान ज्यादा हुआ ना, और तापमान ज्यादा होगा तो वायु क्या होगी? हल्की होगी ना, हल्की होगी इसका मतलब वो ऊपर उठेगी ना। जब वायु ऊपर ही उठ गई तो यहां वायु का दाब ही नहीं रहा ना, तो वायुदाब क्या होगा? न्यून होगा। इससे उल्टा सर, इससे उल्टा आपने फ्रीजर में बर्फ जमाई, ये बर्तन था आपका, ये आपका बर्तन था ऐसे, इसके ऊपर आपने ढक्कन लगाया और बर्फ का और उस ढक्कन का ऐसा मेल हो जाता है जैसे सात जन्म से साथ हैं। फिर बेलन की, चिमटा की, क्या की क्या की देर आप भी ढक्कन अलग करा, मतलब वो चिपक गया। क्यों चिपका? टेम्परेचर कम था। टेम्परेचर कम होने का मतलब, टेम्परेचर कम होने का मतलब बोलिएगा क्या है? टेम्परेचर कम होने का मतलब प्रेशर क्या है? प्रेशर क्या है? ज्यादा, ज्यादा इसका मतलब वायु भारी है, ठंडी है, चिपक गई। इसीलिए तो चिपकी क्योंकि वायुदाब क्या था? अधिक था। वायुदाब क्या था? अधिक था। अब बात करते हैं तापमान, समझ गए? याद रखना है ये चीज कल वाली क्लास में काम में आएगी कि ये अपनी पृथ्वी है, ये भूमध्य रेखीय क्षेत्र है, यहां पे तापमान ज्यादा होता है, तापमान यहां पे ज्यादा होता है, इसलिए प्रेशर यहां पे लो होता है, इसलिए अपन कह सकते हैं भूमध्य रेखीय न्यून वायुदाब पेटी। ये कल की क्लास में बात काम में आएगी, महत्वपूर्ण है, याद कर लेना। अगली बात, दूसरा, ये जो आपने देखा ये आपका थर्मामीटर है, ये बैरोमीटर है। थर्मामीटर ऊपर जाएगा ऐसे, एक मिनट, थर्मामीटर ऊपर जाएगा ऐसे ऐसे, बैरोमीटर नीचे आएगा ऐसे। याद रखना है, थर्मामीटर ऊपर जाएगा ऐसे, बैरोमीटर नीचे आएगा ऐसे, मतलब इन दोनों में कैसा रिलेशन होता है? इन दोनों में, इन दोनों में विपरीत रिलेशन होता है, याद रखिएगा। अगला वायुदाब को प्रभावित करने वाला कारक है ऊंचाई। गुरुजी ऊंचाई कैसे प्रभावित करता है देखिएगा। अब आप यूं कहेंगे, आपके मन में एक बात आ रही है, मुझे पता है कि गुरुजी ये अपना वायुमंडल है, यहां कौन सा मंडल है? यहां क्षोभ मंडल है। ऊपर जाते हैं वायुमंडल में तो तापमान में क्या आती है? कमी कमी कमी। ऊपर जाने पर तापमान में कमी आती है तो प्रेशर में क्या होना चाहिए? वृद्धि होनी चाहिए। अरे होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए ना, लेकिन नहीं होती है मुन्ना। क्यों नहीं होती है? नहीं इसलिए होती है क्योंकि ऊपर जाने पर वायु विरल हो जाती है, ऊपर वायुमंडल में वायु सघन नहीं होती है, इसलिए यहां टेम्परेचर फैक्टर वो काम नहीं करेगा। टेम्परेचर केवल क्षैतिज रूप में, टेम्परेचर केवल धरातल के ऊपर काम में करेगा, ये लंबवत या ऊर्ध्वाधर रूप में काम नहीं करेगा, याद रखना है। क्योंकि ऊपर जाने पर वायु है ही नहीं, वायु विरल है, वायु सघन नहीं है, इसलिए वायु का दाब कहां से होगा? टेम्परेचर वहां ऊपर जाने पर कम होता है, लेकिन प्रेशर भी कम ही होगा। अब जरा गौर करें, ऊंचाई, पास्कल महोदय ने पता लगाया कि ऊंचाई के साथ वायुदाब कम होता है। इसका कारण वायुमंडल की निचली परत सघन होती है और ऊपरी परत विरल होती है। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण धरातल के निकट, ये नोट्स मैंने, ये पीडीएफ मैंने इस टाइप से बनाई है कि आराम से एक बार पढ़ते ही समझ में आ जाएगी, कुछ कलिष्ठ नहीं लिखा है, बिल्कुल इजी लैंग्वेज में बनाई है। अगर हाँ इजी लैंग्वेज में बनाई है तो आप मुझे बताइएगा। गुरुत्वाकर्षण बल के कारण धरातल के निकट की वायु ऊपरी वायुमंडल की अपेक्षा अधिक सघन होती है और अधिक ऊंचाई पर वायु अपेक्षाकृत विरल होती है, इसीलिए पर्वतों पर मनुष्यों को अपेक्षित मात्रा में ऑक्सीजन के लिए अधिक सांस लेना पड़ता है। यानी पर्वत या पठार पे जाएंगे तो आपको सांस अधिक लेना पड़ेगा, और यही इसी कारण पृथ्वी जो, जो पर्वतारोही है ये ऑक्सीजन के सिलेंडर साथ में ले जाते हैं। जब भी कोई व्यक्ति पर्वत पे चढ़ेगा तो ऑक्सीजन का सिलेंडर साथ में ले जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां वायुदाब कम रहेगा, वहां वायु क्या है, वहां वायु विरल है, सघन नहीं है, धरातल के पास सघन होती है। आप देख सकते हैं ये मैंने पहाड़ का यहां डायग्राम लगाया कि जो स्थान जितना ऊंचा होगा वहां वायुदाब उतना कम होगा, और सामान्यतः 300 मीटर की ऊंचाई पे, कि, कितने मीटर की ऊंचाई पे, 300 मीटर की ऊंचाई पे 34 मिलीबार वायुदाब क्या हो जाता है, कम। कितने मीटर की ऊंचाई पे भाई साहब? 34 मीटर की ऊंचाई पे। कितना कम हो जाता है? 300 मीटर। फिर कह रहा हूं कितने मीटर की ऊंचाई पे, कितने मीटर की ऊंचाई पे? 300 मीटर। कितना? 34 मिलीबार वायुदाब कम हो जाता है। अगली बात, जल वाष्प। मैंने यहां एक डायग्राम बनाया, इसको समझना। Diagram number A, diagram number B. अब आप ये देखिएगा, डायग्राम नंबर ए में भी वायु है, डायग्राम नंबर बी में भी वायु है, लेकिन ए में, ए में ये जो मैंने बिंदी बिंदी डॉट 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 बना दी हैं, यहां पर वायु का स्थान, यहां पर वायु का स्थान किसने ले लिया है? जल वाष्प ने ले लिया है, और यहां पे सूखी वायु है। अब इन दोनों में मुझे यह बताओ कि वायु ज्यादा कहां है, ए वाले कॉलम में या बी वाले कॉलम में? आप कहेंगे बी वाले कॉलम में, क्योंकि ए वाले कॉलम में वायु को हटा के पानी आ गया है, नमी आ गई है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? ये जो डॉट डॉट है नमी आ गई है, जबकि बी वाला बिल्कुल वायु से भरा हुआ है। अब मैं ये नहीं कह रहा, मैं सिर्फ वायु दाब की बात कर रहा हूं, सिर्फ वायु दाब की बात कर रहा हूं कि वायु दाब ए कॉलम में ज्यादा होगा या बी कॉलम में, बताइएगा।
आराम से बताइएगा। वायु दाब ज्यादा होगा बी कॉलम में। गुरुजी क्यों? भारी, बिल्कुल वजन इस कॉलम का भारी है क्योंकि यहां पानी है, लेकिन बात यहां भारी हल्के की नहीं हो रही, बात केवल और केवल वायु के प्रेशर की हो रही है, वायु के दाब की हो रही है। इसका मतलब दो ऑप्शन आपसे मिल जाएंगे, दो ऑप्शन आपके पास मिल जाएंगे कि शुष्क वायु में वायु दाब ज्यादा होता है या आर्द्र वायु में वायु दाब। वायु दाब, वाष्प दाब नहीं, वायु दाब। तो शुष्क वायु में वायु दाब क्या होता है? ज्यादा होता है, याद रखना। वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा बढ़ने पर वायु दाब में कमी आ जाती है। अगर आपसे यह पूछा जाए शुष्क वायु में वायु दाब अधिक है या आर्द्र वायु में, तब आपका उत्तर क्या होगा? यहां आपको जलवाष्प का भार नहीं देखना है, वायु का भार देखना है। जहां जलवाष्प ज्यादा होगी वहां वायु कम होगी, अतः वहां वायु का दाब क्या होगा? कम होगा। अतः वहां वायु का दाब क्या होगा? कम होगा। ध्यान दे लेना, अतः वहां वायु का दाब क्या होगा? कम होगा। चलें आगे, अगली बात, आगे वही बात है। अब आता है गतिक कारण, कि ये तो कारण प्रभावित करते हैं, गतिक कारण भी है क्या? बिल्कुल है। पृथ्वी की जो दैनिक गति जिसे घूर्णन कहते हैं वो भी वायुदाब को प्रभावित करती है। भ्रमण करती हुई पृथ्वी भी हर चीज को अपनी ओर खींचती है। भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब क्षेत्र से हवाएं ऊपर उठकर ठंडी होकर अश्व अक्षांश में उतरती हैं और इसी प्रकार उपध्रुवीय क्षेत्रों की हवाएं भी अश्व अक्षांश की ओर नीचे उतरती हैं, जिससे अश्व अक्षांश में उच्च दाब क्षेत्र और उपध्रुवीय क्षेत्र में निम्न दाब क्षेत्र बन जाते हैं। कैसे बनते हैं देखेंगे, देखेंगे जब वायुदाब की पेटियां पढ़ेंगे। आप इतना याद रखिएगा कि गतिक कारक भी वायुदाब को प्रभावित करता है। कैसे करता है देखिएगा। ये आपका डायग्राम यहां पे, ये भूमध्य रेखीय क्षेत्र है। अब आप क्या समझेंगे, इसको क्षैतिज रूप में नहीं लंबवत समझेंगे। जैसा यह डायग्राम, यहां तापमान ज्यादा होता है, अरे होता है कि नहीं होता बोलिएगा, होता है। और ये गतिक कारण, गतिक कारण काम कर रहे हैं यहां पे। ये जो यहां पे वायु है गर्म हुई, हल्की होके ऊपर उठी, अरे ऊपर उठी कि नहीं उठी? ऊपर उठने के बाद में कितनी ऊपर जाएगी, जैसे जैसे वायु ऊपर जाएगी तो वायु क्या होगी, ठंडी होगी। और ठंडी होने के बाद में वायु वापस से नीचे उतरती है, और ये नीचे उतरने के बाद वायु इन अक्षांशों में आ जाती है और यहां के वायु दाब को क्या कर देती है, बढ़ा देती है, जिन्हें अपन उष्ण के पास वाली स्थिति कहते हैं, उपोष्ण कहते हैं। इन वाले भागों में आके क्या कर देगी, ताप, वायु दाब को बढ़ा देगी। यहां से फिर वायु ऊपर उठी, ऊपर, ये इस प्रकार मानिएगा आप, मेरे पास थ्री डी नहीं है कि आप ऐसे मानिएगा आपके हाथ हैं अब वायु क्या हो रही है? आपके हाथों से ऊपर की ओर जा रही है, ऊपर की ओर जा रही है, वापस से ऊपर जाने के बाद रोटेट करके वापस नीचे आ रही है। इसका मतलब ये यहाँ से ऊपर गई, ऊपर जाने के बाद वापस नीचे आई, ये गतिक कारक है। ये कैसा कारक है? गतिक कारक है। और गतिक कारक से ही वायुदाब की पेटियाँ कुछ प्रभावित होती हैं। कौन सी होती हैं वो तो कल की क्लास में अपन चर्चा करेंगे। अगली बात, अब बात आती है हवा की गति। अभी अपन ने बात की कि वायुदाब ज़्यादा कम जैसा मर्ज़ी हो। मैं यहाँ पे आपसे ये कह रहा हूँ कि यहाँ पर यहाँ पर लो प्रेशर है, एल लिख देता हूँ, एक मिनट, यहाँ एल लिख देता हूँ, यहाँ एच लिख देता हूँ, यहाँ एच लिख देता हूँ। हवा, एच का मतलब high pressure, H P L P H P, Hindustan petroleum मत कर देना ना। हवा की गति, हवा हमेशा और हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती है और क्षैतिज रूप से गतिशील हवाओं को क्या कहते हैं? पवन कहते हैं। हवा की गति कैसे है? हवा हमेशा उच्च वायुदाब वाले क्षेत्रों से निम्न वायुदाब वाले क्षेत्रों की ओर क्या करती है मित्रों? गति करती है। और क्षैतिज रूप से गतिशील इन हवाओं को क्या कहा जाता है? तो आप कहेंगे क्षैतिज रूप से गतिशील इन हवाओं को पवन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पवन। हवा की गति कैसी है? मैंने कहा हवा हमेशा उच्च वायुदाब से किधर जाएगी? निम्न वायुदाब की ओर। भाई मैं यूँ कहूँ जिसके पास बहुत ज़्यादा है वो ही तो कम वाले को देगा। अब है ही नहीं, है ही बाबा जी की जात तो देगा क्या? कुछ नहीं देना उसके पास। जिसके पास ज़्यादा है वो कम वाले को देगा। यानी हवा किधर से किधर जाएगी? हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर। फिर देखिएगा, अब है समदाब रेखा या आइसोबार। काफ़ी बार यह प्रश्न आ जाता है तो गौर कर लेना, नोट कर लेना, अच्छा प्रश्न है। कैसे बनेगा, कैसे बनेगा, गौर करना मेरी बात पर आप। ये कैसे बनेगा ये देखना कि समुद्र तल या सागर तल पर समान वायुदाब, क्या कह रहे हैं? समान वायुदाब, ये शब्दावली भी गौर कर लेना, समुद्र तल या सागर तल, ये ऐसा नहीं पहाड़ के ऊपर ना, समुद्र तल या सागर तल शब्द ज़रूर साथ में आएगा। समुद्र तल या सागर तल पर, वरना मैं यूँ भी लिख सकता था समान वायुदाब वाले, समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को समदाब रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं? समदाब रेखा। फिर गौर करना, समुद्र तल या सागर तल पर समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को समदाब रेखा कहते हैं। धरातलीय सतह पर वायुदाब के क्षैतिज वितरण का अध्ययन समदाब रेखाओं के माध्यम से ही किया जाता है। कैसे गुरुजी देखिएगा, ये आप डायग्राम देख रहे हैं, और यहाँ पे ये आपको ये लाइन गोल दिख रही है, इसका मतलब ये एक रेखा है, समदाब रेखा है। गुरुजी ऐसे गोलाकार कैसे हो रही है? अरे भाई साहब गोलाकार इसलिए हो रही है, यहाँ भी, यहाँ भी जैसे मैं कहूँ कि यहाँ भी एक हजार एक मिलीबार वायुदाब है, यहाँ भी एक हजार एक मिलीबार वायुदाब है, यहाँ भी एक हजार एक मिलीबार वायुदाब है, तो इन समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहेंगे? समदाब रेखा। क्या कहेंगे? समदाब रेखा। अरे बोलो क्या कहेंगे? समदाब रेखा। और ये समदाब रेखाएँ, ये समदाब रेखाएँ सागर वाले भागों में बिल्कुल समानांतर होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि यहाँ समान रूपता रहती है, जबकि स्थलीय भागों में ये थोड़ा सा वक्रता लिए हुए, थोड़ा वर्ताकार अवर्ताकार ऐसे रूप में अव्यवस्थित रूप में होती है। यूँ मान के चलिएगा। मैंने क्या कहा? समदाब रेखा क्या है? समुद्र तल या सागर तल पर समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या है? समदाब रेखा। ठीक है, ठीक है। अगली बात, समदाब रेखा या आइसोबार में एक बात आती है। क्या आती है गुरुजी? देखिएगा, बड़ो प्रेम हूँ बता रहा हूँ मैं, ऐसा यूट्यूब पे आपको काफी कम मिलेगा रेयर चांस में, मान लेना भाई, पक्की बात है मेरी, सर्च करके देख लेना पूरे यूट्यूब पे आप, इतना इजी लैंग्वेज में आपको बता दिया जाए। मेरे क्लास को मत देखिएगा, कोई जरूरत नहीं है आपको देखने की, क्योंकि मेरे से अच्छा अगर कोई बता रहा है तो वहाँ देखे ना आप। अब देखिएगा, समदाब रेखाओं की परस्पर दूरियाँ वायुदाब में अंतर की दिशा और उसकी दर को दर्शाती हैं, जिसे वायुदाब प्रवणता कहते हैं, यानी वायुदाब में परिवर्तन की दर। मैंने यूँ कहा, यहाँ एक हजार एक मिलीबार की रेखा है और यहाँ पे यहाँ एक हजार दो मिलीबार की रेखा है। अब मैं कह दूँ, अब मैं कह दूँ यहाँ, यहाँ एक हजार तीन मिलीबार की रेखा है। क्या समझे जी आप? आप ये समझे कि एक हजार एक से एक हजार दो में अधिक दूरी थी, एक हजार दो से एक हजार तीन अत्यधिक पास हो गया और उसके पास एक हजार चार बना देता हूँ, ये और ज्यादा पास हो गया। परिवर्तन कहाँ स्पीड से हो रहा है? जहाँ समदाब रेखा पास में है। भाई जहाँ समदाब रेखाएँ बिल्कुल पास पास में होंगी वहाँ परिवर्तन की दर अधिक है, और जहाँ परिवर्तन की दर अधिक है उसे कहेंगे दाब प्रवणता का अधिक होना। दाब प्रवणता क्या है? दाब प्रवणता, प्रवणता का मतलब एक मान लीजिएगा आप ढाल है, परिवर्तन है, तो दाब प्रवणता का अधिक होना मतलब समदाब रेखाएँ पास पास हैं, यहाँ दाब प्रवणता अधिक है जबकि यहाँ दाब प्रवणता कम है। यानी यहाँ, यहाँ दस किलोमीटर जाने के बाद में ये बदला है, जबकि यहाँ एक किलो, दो किलोमीटर के बाद में बदल गया, यहाँ एक किलोमीटर के बाद में बदल गया।
समदाब रेखाएं जितनी पास होंगी दाब प्रवणता उतनी ज्यादा होगी, समदाब रेखाएं जितनी दूर होंगी दाब प्रवणता उतनी कम होगी। और ये वायु दाब में अंतर ही पवन की उत्पत्ति का कारण है। अगर अंतर नहीं रहेगा ना, अगर अंतर नहीं रहेगा ना, अगर अंतर नहीं रहेगा, भाई यहां भी उतना ही वायुदाब हाई है, यहां भी हाई है, यहां भी लो है, यहां भी लो है, हवा चलेगी नहीं, मोमेंट होगा ही नहीं। आप मान लीजिए आपके पास भी एक लाख रुपए, आपके भाई के पास भी एक लाख रुपए, लेन देन होगा क्या? नहीं होगा, दोनों को जरूरत ही नहीं है। आपके पास एक लाख है, भाई के पास पांच लाख है, तब आप भाई से मांगेंगे पांच लाख वाले से। क्यों? क्योंकि उसके पास ज्यादा है, ज्यादा से कम की ओर आएगा पैसा। हवा भी ऐसे ही। अब एक तो एक लाख से और पांच लाख होने में पांच महीने लग गए आपको, और एक एक लाख से पांच लाख होने में आपको दो महीने लगे। अब बताओ स्पीड ज्यादा कहां पे, कमाई ज्यादा कहां पे? दो महीने लगे, इसमें कमाई ज्यादा है ना, मतलब प्रवणता कहां ज्यादा है, दो महीने लगे इसमें। यही कहानी यहां पे कि समदाब रेखा अगर पास पास है तो प्रवणता क्या है, प्रवणता क्या है, अधिक है, और दूर दूर है तो प्रवणता क्या है, कम है। चलो अगली बात, अब बात आती है मित्रों कोरियोलिस बल की। ये सारी चीजें बेसिक हैं और इसी बेस पे कल अपन पूरा टॉपिक पढ़ने वाले हैं, वायुदाब की पेटियां। कोरियोलिस बल क्या है? गुरुजी नाम तो गुणो ही सुनेड़ो है कोरियोलिस बल को, समझ आज ताणी को नहीं आए मोटे यार, कोई के को नहीं पहली बार में, तेरे ही को नहीं। ये अपने आप में एक आभासी बल है जो पृथ्वी के घूर्णन से उत्पन्न होता है और पृथ्वी के घूर्णन के कारण वायु की दिशा में विक्षेप उत्पन्न होता है, और इसी विक्षेप को मित्रों क्या कहते हैं, विक्षेप वाले बल को विक्षेपण बल कहते हैं। और इसी बल को, इसी बल को सबसे पहले जीजी कोरियोलिस ने बताया था, इसलिए इसे कोरियोलिस बल कहते हैं। पहली बात याद रखेंगे, कोरियोलिस बल क्या है? यह आभासी बल है, यह आभासी बल है, ये चेंज कर देता है किसको, डायरेक्शन को। ये स्पीड के ऊपर कोई प्रभाव नहीं डालेगा, ये डायरेक्शन को चेंज कर देगा। किसको चेंज कर देगा? डायरेक्शन को चेंज कर देगा। जैसे मान लेते हैं आपने एक पत्थर फेंका, अचानक से हवा चल गई, पत्थर में तो नहीं, आपने एक लकड़ी का टुकड़ा फेंका, अचानक से हवा चल गई, उस हवा ने उस लकड़ी के टुकड़े की दिशा मोड़ दी। क्या मोड़ दी? दिशा। जोर तो आपने लगाया था उतना लग गया, लेकिन वो दिशा मुड़ गई उसकी। ये एक सामान्य उदाहरण दे रहा हूं, आपके माइंड में बैठ जाए। आपने 90 डिग्री पे फेंका था लेकिन ये इधर चला गया, ये विक्षेप हो गया, यहाँ जाना था लेकिन चला यहाँ गया, ये क्या हो गया? विक्षेप हो गया। ये विक्षेप ही क्या है मित्रों? यही विक्षेपण बल है, ये आभासी बल है। ये किसके कारण होता है? पृथ्वी के घूर्णन के कारण होता है। अगली बात, कोरियोलिस बल पवनों की उत्पत्ति में कोई योगदान नहीं देता है। फिर वही बात कह रहा हूँ मैं, ये केवल पवनों की दिशा बदलता है। पृथ्वी का घूर्णन बंद हो जाए तो कोरियोलिस बल क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। अगर घूर्णन को आज रोक दो आप, कोरियोलिस बल लगेगा ही नहीं, कोरियोलिस बल लगेगा ही नहीं। अब अगली बात क्या है देखिएगा जरा, अगली बात क्या है देखिएगा जरा। अगली बात यह है कि कोरियोलिस बल कैसे काम करेगा। कोरियोलिस बल सबसे ज्यादा काम कहाँ करता है? भूमध्य रेखा पे या ध्रुवों पे, दो ऑप्शन। तो याद रखेंगे भूमध्य रेखा पे कोरियोलिस बल शून्य होता है, शून्य जीरो। जबकि सबसे ज्यादा विक्षेपण कहाँ से होगा? ध्रुवों से होगा। सबसे ज्यादा विक्षेपण कहाँ से होगा? ध्रुव से होगा। याद रखेंगे आप, सबसे ज्यादा विक्षेपण कहाँ से होगा? तो याद रखेंगे ध्रुवों से होगा। सबसे ज्यादा विक्षेपण कहाँ से होगा? ध्रुवों से होगा। अरे बोलो कहाँ से होगा? ध्रुवों से होगा। सबसे ज्यादा विक्षेपण कहाँ से होगा? ध्रुवों से। अरे बोलो कहाँ से होगा? ध्रुवों पर होगा। तो विक्षेपण बल भूमध्य रेखा पर शून्य होता है और ध्रुवों पर अधिकतम होता है। अतः हम कह सकते हैं विक्षेपण बल अक्षांश के कोण पर निर्भर करता है। जहाँ अक्षांश जीरो डिग्री है वहाँ बल भी जीरो है, जहाँ अक्षांश नब्बे डिग्री है वहाँ बल भी अधिकतम है। यानी कोरियोलिस बल अक्षांश के समानुपाती है। अक्षांश बढ़ेगा कोरियोलिस बल बढ़ जाएगा। तो सर्वाधिक कोरियोलिस बल कहाँ होता है? ध्रुवों पे होता है। जबकि सबसे कम कोरियोलिस बल कहाँ होता है? यह भूमध्य रेखा पे होता है। अब जरा गौर करें, आप ये जानते हैं इस कोरियोलिस बल से क्या कहानी बनेगी। मेरे को यह बताओ कि भूमध्य रेखा पर और ध्रुव पर दोनों में पृथ्वी की घूर्णन गति कहाँ ज्यादा है? गति यहाँ ज्यादा है, यहाँ, यहाँ क्या है? कम है। अब यहाँ से आपने एक ऐसे ऐसे आपने क्या किया, अपने दोस्त की ओर एक गेंद फेंकी। क्या फेंकी? गेंद फेंकी। यहाँ पृथ्वी की गति क्या है? ज्यादा। आगे जा रहे हैं पृथ्वी की गति क्या है? कम। क्या है? कम। आपने यहाँ से गेंद फेंकी, ये गेंद यहाँ जानी चाहिए थी, लेकिन फेंकते ही फेंकते ही ये गेंद है ये पृथ्वी की गति का अनुसरण कर लेगी क्या? हाँ या नहीं बताओ? हाँ। और ये इस प्रकार विक्षेपित हो जाएगी। सीधी जानी चाहिए थी लेकिन नहीं जा रही है।
नहीं जा रही है। क्यों नहीं जा रही है? क्योंकि यहाँ क्या लग रहा है, यहाँ विक्षेपण लग रहा है। इसीलिए तो हवाएँ उत्तरी गोलार्ध में दाईं ओर और दक्षिणी गोलार्ध में, अगर दक्षिण में ऐसे है ना, दक्षिण में ऐसे है ना, तो ये किधर, ये ऐसे हो जाएगी। ठीक है, तो दक्षिणी गोलार्ध में हवाएँ बाईं ओर, उत्तरी गोलार्ध में हवाएँ किधर, दाईं ओर हो जाती हैं। याद रखिएगा, ये कोरियोलिस बल के कारण ही होता है। और इस बात का पता, इस बात का पता किसने लगाया था? फेरल ने। इसलिए इस नियम को अपन क्या कह देते हैं? फेरल का नियम कहते हैं। विक्षेपण बल गतिमान वस्तु के समकोण पर कार्य करता है, जिससे बल का प्रभाव उसकी दिशा पर पड़ता है, याद रखना, ना कि उसके वेग पर। विक्षेपण बल के कारण कोई भी गतिमान वस्तु उत्तरी गोलार्ध में अपने पथ के दाएँ और दक्षिणी गोलार्ध में अपने पथ के बाएँ ओर मुड़ जाती है। क्या कर जाती है? बाएँ ओर मुड़ जाती है। समझ रहे हो क्या बात को? समझ रहे हैं जी? अरे समझ रहे हो क्या? समझ रहे हैं। मान लो कोई व्यक्ति ध्रुव से खड़ा होके फेंक रहा है, ऐसे ऐसे फेंक रहा था वो। अब बताओ ध्रुवे पे कम है या यहाँ कम है गति पृथ्वी की? यहाँ गति, विक्षेपण बल की बात नहीं करा, गति की। यहाँ गति क्या है? यहाँ गति ज्यादा है, यहाँ गति क्या है? कम। गेंद ए स्थान से बी स्थान पर आनी चाहिए थी, लेकिन वो फेंकेगा यहाँ, और फेंकेगा फेंकेगा तो पृथ्वी जो है वो अपनी गति में ही बनी रहेगी। गेंद जो है ना पृथ्वी की गति का साथ देगी, पृथ्वी की गति का साथ देगी। अब यहाँ तो कम गति है, ये वाला भाग तो आगे निकल जाएगा और ये वाली गेंद यहीं रह जाएगी। अब ऊपर से देख लो, इधर मुँह करके देख लो, दायां कौन सा है? ये वाला दायां है। कहने का मतलब दाईं ओर ही घुमा ना उत्तरी गोलार्ध में, तो उत्तरी गोलार्ध में किधर? दाईं ओर। दक्षिणी गोलार्ध में किधर? बाईं ओर। अब गुरुजी अभी आप दक्षिणी गोलार्ध में चले तब तो आपने ये तीर ऐसे कर दिया, तो गलत थोड़ी किया है मैंने, गलत थोड़ी किया है। यह आना यहाँ चाहिए था, लेकिन यहाँ भूमध्य रेखा से जा रहा हूँ मैं ध्रुवों की ओर, दक्षिणी गोलार्ध में। कौन से गोलार्ध में? दक्षिणी गोलार्ध। गति ज्यादा कहाँ है? भूमध्य रेखा पे, इसलिए भूमध्य रेखा वाली गति के समान चलते हुए इधर विक्षेपित हो जाती है गेंद, इधर विक्षेपित हो जाती है, जबकि यहाँ तो गति क्या है? कम है। इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में बाईं ओर और उत्तरी गोलार्ध में दाईं ओर। इसी आधार पे कौन सा नियम चलता है? फेरल का। और सीधे शब्दों में मैंने बताया था, फेरल कहता है फिरती हैं फिरती हैं फिरती हैं, Ferrel, F R L Ferrel, Ferrel कहता है फिरती हैं फिरती हैं, उत्तरी गोलार्ध में राइट साइड में, दक्षिणी गोलार्ध में लेफ्ट साइड में, यही बात थी। अगली बात बाइज बेलेट का नियम। इसमें एक ही बात याद रखनी है, समझ में नहीं आएगा GEOGRAPHY का मामला माजरा पूरा, आपको सामान्य REET SST में इतना ही याद रखना है कि न्यूनतम, न्यूनतम वायुदाब उत्तरी गोलार्ध में बाईं ओर बनता है और दक्षिणी गोलार्ध में दाईं ओर। उत्तरी गोलार्ध में किधर बनेगा? न्यूनतम वायुदाब बाईं ओर और दक्षिणी गोलार्ध में दाईं ओर। अगली बात, भूविक्षेपी पवन क्या है?
भूविक्षेपी पवन क्या है देखिएगा, अच्छा प्रश्न आई जाए क्या पता बाई चांस। जब पवन का मार्ग सीधा होता है तो उस पर दो प्रकार के बल काम करते हैं, एक तो वायुदाब प्रवणता बल, एक भूविक्षेपी बल। और जब यानी मैं यूं कहूं कि यहां पे एक हजार इकतीस मिलीबार वायुदाब था और यहां पे एक हजार तीस था, हवा को चलना कैसे था? हवा को ऐसे चलना था सीधी। अब यह कह रहा है कि भूविक्षेपी बल है, भूविक्षेपी बल ने अपना काम किया, अपना काम किया और हवा ऐसे होगी, और ये जो आपका दाब प्रवणता बल ये अपना काम कर रहा है, ये हवा को सीधा करना चाह रहा है। ऐसे करते करते ये हवा जब ऐसे इन समदाब रेखाओं के समानांतर बहने लग जाए, वायु दाब प्रवणता बल विक्षेपण बल में संतुलन हो जाए, तब पवन का प्रवाह समदाब रेखाओं के समानांतर हो जाता है और ऐसी पवन को भूविक्षेपी पवन या जियोस्ट्रोफिक वाइंड कहते हैं। भूविक्षेपित पवनें वायुमंडल में पांच सौ से लेके एक हजार मीटर की ऊंचाई पर चलती हैं। ये सीधी बात आपको याद रख लेनी, बस इतनी बात। अगली बात, एंटीट्रिप्टिक पवन क्या है? जो सामान्य रूप से पवन चलती है उनको एंटीट्रिप्टिक पवन कहते हैं, कोई खास बात नहीं। अगली बात, पवन की दिशा कैसे तय की जाए? पवन यहां से चली और इधर चली, इस पवन को क्या कहेंगे? उत्तरी हवा। कौन सी हवा कहेंगे? उत्तरी हवा। अगर पवन ऐसे चल रही है तो इस पवन को क्या कहेंगे? दक्षिणी पवन। यानी पवन जहां से चली, जहां से चली, जहां से चली, मैं ये नहीं करा जहां को चली, जहां से चली उसी दिशा के आधार पर पवन का क्या होगा नामकरण। मैंने कहा पवन अगर ऐसे चली इसको क्या कहेंगे? इसको दक्षिण पश्चिमी पवन कहेंगे। पवन अगर ऐसे चल रही इसको क्या कहेंगे? इसको उत्तर पूर्वी। जहां से चलती है उसी आधार पर पवन का क्या होता है? नामकरण होता है। पवन का ढाल, ये जैसे कोई पर्वत है, पवन इधर से आई, अब जिस ढाल पे पवन आके टकराती है उसको कहते हैं पवन मुखी ढाल। पवन का मुख है और इधर से ऐसे निकल गई, इसे कहते हैं पवन विमुखी ढाल। जब क्लाइमेट पढ़ेंगे तब याद करेंगे कि जिस ढाल पे वर्षा होती है वो कौन सा ढाल होता है? पवन मुखी ढाल। और जहां वर्षा नहीं होती, वृष्टि का छाया प्रदेश है, वो कौन सा? पवन विमुखी ढाल है। ठीक है, याद रखेंगे। मानचित्र पर हवाओं की दिशा गति को विंडरोज द्वारा दर्शाया जाता है। पवन की दिशा ज्ञात करने के लिए पवन दिक सूचक यंत्र होता है। पवन के वेग को मापने के लिए एनिमोमीटर होता है। तो मित्रों ये थी आज की अपनी क्लास। कैसी लगी आपको क्लास? अगर अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक जरूर करें, अगर आपको लगता है कि अपने एक शेयर करने से किसी की ज़िंदगी बदल सकती है तो आप बदलने में भागीदार बने। अगर पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और क्लास खत्म होने के बाद में क्लास के नीचे जाकर आप कमेंट करें, बताएं आपको क्लास कैसी लगी। अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। आपकी कोई भी शंका है उस शंका का हर संभव समाधान करने का प्रयास किया जाएगा। मिलते हैं कल की क्लास में नए जोश नए नॉलेज के साथ। तब तक के लिए अलविदा, बाय बाय, टेक केयर।